Hello dear friends, so once again welcome back to my YouTube channel. प्यारे बच्चों, एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन, सबसे बड़ा कंफ्यूजन क्या है सर? नेवी भर्ती परीक्षा 2024 big update SSR MR website पर है बड़ी अपडेट। और भाई रिजल्ट और नई भर्ती का क्या है, क्या होने वाला है, कोई बदलाव? बहुत बड़ा कंफ्यूजन है बच्चों को। मैं यहाँ बिल्कुल क्लियर करूँगा सारी बातें, लेकिन यार एक इंपॉर्टेंट चीज यहाँ मैं इसलिए आया हूँ यार, प्लीज जो बच्चे फोकस्ड हैं Airforce के एग्जाम पर, प्लीज यार आप डेविएट मत होइए। नेवी की ज्वाइनिंग का क्या इशू है सर, क्या हमारी ज्वाइनिंग होगी कि नहीं? कभी अपडेट हो रहा है, कभी नेवी की साइट पर से रिजल्ट हट गया है, वहाँ बहुत बच्चों को कंफ्यूजन है। जो सेलेक्ट हो चुके हैं वो बिल्कुल भी परेशान मत होइएगा, चीजें बिल्कुल एक्यूरेट हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे बड़ी बात सर, अपडेशन क्या होगा मैं आपको बता रहा हूं, सीधे यही सारी बातें ध्यान से एक बार सुन लो यार। सबसे बड़ी बात पहले सुनिए जो मैं बताने जा रहा हूं वो क्या है। वो इंपॉर्टेंट बात यह है यार कि सबसे पहले तो यार जो आपकी ज्वाइनिंग हो गई, जो नई जो रिजल्ट आया है जीरो फर्स्ट टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर की मैं बात कर रहा हूं, आप समझ लीजिएगा जिनका रिजल्ट आया है, जिनका रिजल्ट आया है पहले इंटेक में लगभग जो ज्वाइनिंग हुई है आपको पता है लगभग 2200 से 2300 बच्चों की ज्वाइनिंग हुई है नेवी के द्वारा। जीरो सेकंड 2023 की जो फर्स्ट लिस्ट आई और उसके बाद में जो सेकंड लिस्ट आई आपको पता होना चाहिए, सेकंड लिस्ट आ चुकी है, उनकी जो ज्वाइनिंग हुई है वो कितनी हुई है वो मैं एक बार आपको क्लियर कर देता हूं। आप समझ लीजिएगा जिन बच्चों का रिजल्ट आना है मार्च में सब कुछ अपडेट होगा, ठीक है ना यार। साइट का क्लिक चलता रहता है, बहुत बच्चे परेशान है कि सर कभी साइट पर से रिजल्ट आ जाता है, कभी फाइव थ्री जो जीरो थ्री एरर आ जाती है, कभी कुछ आ जाता है। भाई पहले तो सबसे निवेदन है जो ऑलरेडी सेलेक्टेड हैं, जो बच्चे सेलेक्टेड हैं यार उनका कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल परेशान मत होइए। लेकिन यार जिस चीज की आप तैयारी में लगे हैं प्लीज उसे छोड़िए मत, उसे छोड़िए मत। ज्वाइनिंग जो होगा, ज्वाइनिंग लेटर होगा, वो सब मार्च में अपडेट होगा आपका, पहले वीक और सेकंड वीक में कंफर्म हो जाएगा, सेकंड वीक तक कंफर्म अपडेशन हो जाएगा पूरा, कोई दिक्कत मत लीजिएगा। उसी के बाद में मेडिकल प्रोसेस होगा, ऐसा नहीं है कि मेडिकल ना हो, लेकिन प्री मेडिकल में और फाइनल मेडिकल में बहुत बड़ा अंतर है। यहां जो मेडिकल होता है और उसके बाद ज्वाइनिंग पर जो चिल्का में मेडिकल होगा यार वो भूल मत जाना, वो एक खतरनाक मेडिकल है। वहां भी प्रॉपर मेडिकल चेकअप होगा भाई, नहीं पता हो तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, 100 से 150 बच्चे कम से कम चिल्का से लौटा दिए गए उसी ट्रेनिंग के दौरान जहां 28 दिन तक लगातार मेडिकल चल रहा होता है। तो जो बच्चा ये सोचता है कि बस यही फाइनल मेडिकल है या मेरा नहीं होगा भी, या जिन बच्चों का रिजल्ट आ गया कि सर उनका मेडिकल नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सबसे बड़ी बात मैं यहाँ बात करने वाला हूं कि सर एक तरफ मैं क्या करूं, थोड़ा परेशान हूं, इधर मेरा नेवी में सिलेक्शन हो गया, मैं Airforce पर फोकस नहीं कर पा रहा हूं, ज्वाइनिंग होगा या नहीं होगा, क्या हो गया। कभी नेवी की ऑफिशियल वेबसाइट पर एरर आ रही है, कभी कुछ आ रहा है, बच्चा बहुत ज्यादा कंफ्यूज्ड है। कुछ बच्चे परेशान है कि सर न्यू वैकेंसी आएंगी या नहीं आएंगी। मैंने इसके लिए आपको पहले स्पेशल वीडियो बना दिया था, hundred percent, hundred percent on time vacancy आएंगे, थोड़ा सा प्लीज आप वेट करिएगा। मैंने पहले ही आपसे बोला था फरवरी के फरवरी में कंफर्मेशन के साथ आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, मैंने ये बात बिल्कुल कह दिया था। और फरवरी के लास्ट में आपको यह भी बिल्कुल क्लियर है आपको एसएसआर और एमआर के लिए डिटेल्ड में क्या होगा, आपको फॉर्म अप्लाई कर रहे होंगे। फरवरी के लास्ट में आप फॉर्म अप्लाई कर रहे होंगे बिल्कुल 100% सिक्योरिटी के साथ। लेकिन सर जो अब ज्वाइनिंग होनी है आप समझ लीजिएगा वो कंफर्मेशन के साथ है, वो अप्रैल में होनी है। जो का रिजल्ट पेंडिंग है, मतलब रिजल्ट आ चुका है, बट जो ज्वाइनिंग अब होगी वो अप्रैल में होगी, अभी नहीं होगी। एक सेशन जा चुका है और उसमें जो कैंडिडेट की संख्या लगभग लगभग बताऊं तो 2500 प्लस माइनस 100 इतनी ज्वाइनिंग हो चुकी है ऑलरेडी। लगभग जो फाइनल वैकेंसी थी वो आपको पता होगा लगभग बयालीस सौ और तैतालीस सौ वैकेंसी फाइनल, दोनों इंटेकों को मर्ज कर दिया गया था, जीरो सेकंड 2023 और जीरो फर्स्ट 2024। एक का ज्वाइनिंग हो चुका है, एक का रिजल्ट अभी आया है जीरो फर्स्ट 2024 का, और दोबारा से उन्होंने रिजल्ट को जारी किया है, दोबारा से रिजल्ट जारी किया गया है और उस लिस्ट में जिन जिन बच्चों के नाम आ गए हैं, यार प्लीज आपसे एक निवेदन है, ये अच्छी बात है कि आपका सिलेक्शन हो गया है, लेकिन किसी की गलत फहमी में मत आइएगा कि सर मेरा सिलेक्शन तो हुआ लेकिन कंफ्यूजन हो रहा है, पता नहीं क्या होगा। ऐसा तो नहीं है कि सब रिजल्ट मतलब दोबारा से हट जाए, ये हो गया, बिल्कुल भी क्लिच नहीं है। ये सर्वर के क्लिच होते हैं भाई, जिन बच्चों का नाम है वो बिल्कुल क्लियर है। सर्वर के क्लिच की वजह से प्लीज, जो सर्वर का क्लिच है उसकी वजह से आप बिल्कुल दबाव में मत रहिए, लेकिन आपको यार फोकस्ड रहना होगा जो भी आपकी तैयारी चल रही है। ज्वाइनिंग कब होगी कोई फर्क नहीं पड़ता, पेपर कब है कोई दिक्कत नहीं है, वैकेंसी अगली कब है कोई इशू नहीं है। जो पहले आपके हाथ में, I mean airforce की मैं बात कर रहा हूं, प्लीज उस पर फोकस्ड रहिए। मार्च में टोटली अनाउंसमेंट हो जाएगा, हर चीज का अपडेट हो जाएगा आपको। मार्च तक प्लीज पेशेंटली वेट कर लीजिए और फरवरी में आपको नोटिफिकेशन देखने को भी मिल जाएगा, ये मैं आपको क्लियर कर दूं। फरवरी में आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। किसकी बात कर रहा हूं मैं? Navy SSR और एमआर की बात कर रहा हूं। फरवरी के लास्ट तक आपको 100% फॉर्म फिलिंग शुरू हो जाएगी, ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा नेवी का। और ऐसा नहीं है कि नेवी हर बार इंटेक को इंक्लूड करेगा। बहुत बड़ा कंफ्यूजन बच्चों को, क्या सर नेवी हर बार ऐसे ही होगा, दो दो इंटेकों को मर्ज करके कराएगा? बिल्कुल भी ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ये ट्रेनिंग का प्रोसीजर है। ट्रेनिंग प्रोसीजर की वजह से वहां कितने बंदों की ट्रेनिंग कराई जा सकती है। एक और इंपॉर्टेंट बात बता दूं, जो बच्चे सेलेक्ट नहीं है और जो निकल गए इस बार भी, मुझे उनके भी चांसेस बहुत ज्यादा लग रहे हैं। ये बहुत बड़ी अपडेट मैं बता रहा हूं। जिन बच्चों के नंबर एक आध से निकले जो, उनके भी चांसेस बहुत ज्यादा हैं। क्यों? हो सकता है नेवी आपको कंसीडर कर ले। दोबारा से पीएसएल, दोबारा से पीएसएल आने के बहुत ज्यादा अपडेशन है, बहुत ज्यादा चांसेस हैं। जिन बच्चों का नंबर कम हुआ है, यदि मैं दोबारा ट्रेनिंग पीरियड की बात भी करूं तो मात्र बच्चे जो रह जाएंगे वो 1000 की ट्रेनिंग नहीं हो सकती। रिजल्ट के अकॉर्डिंग पिछले बैच में, पहले बैच में 2500 या ट्रेनिंग पर हुई है, तो मुझे नहीं लगता कि हाँ 1000 की ट्रेनिंग ये कराएंगे। जगह लगभग 4300 के आसपास थी, तो उनके बहुत ज्यादा चांसेस हैं। पर्सनली आप मुझसे पूछेंगे तो 100% चांसेस हैं जिनका एक दो नंबर से रह गया है, उनको दोबारा से 100% शामिल किया जाएगा। भले ही नेवी को दोबारा से पीएसएल जारी करनी पड़े, दोबारा से रिजल्ट जारी करना पड़े, ये बहुत ज्यादा चांस है, लेकिन उस भरोसे बैठना बहुत बड़ी बेवकूफी होगी। वो बच्चे जो मैसेज करके पूछ रहे हैं कि सर मैं एक मार्क्स से रह गया हूं, क्या मेरे चांसेस हैं सिलेक्शन होने के? बिल्कुल हैं हंड्रेड परसेंट, लेकिन केवल इस भरोसे बैठे रहना वो बहुत बड़ी गलती हो जाएगी। प्लीज केवल डेढ़ से दो महीने airforce का बचा है, सत्रह मार्च को एग्जामिनेशन है। मैं ये नहीं कह रहा कि एग्जाम या नोटिफिकेशन नहीं आएगा, हंड्रेड परसेंट नोटिफिकेशन नेवी का ऑन टाइम होगा, ऑन टाइम होगा, वैकेंसी भी भर भर के आएंगे, लेकिन यार बैठे रहना वो बहुत बड़ी बेवकूफी हो जाएगी। प्लीज भाई इस चीज को मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, मौके बार बार नहीं होंगे। नेक्स्ट वैकेंसी ऑन टाइम होंगी। इंटेक जो चल रहा है, ट्रेनिंग हो रही है, एक इंटेक का रिजल्ट आया है और जो रिजल्ट कभी हट जाता है ऑफिशियल वेबसाइट से, कभी ग्लिच आ रहे हैं यार, वो ऑफिशियल ग्लिच हैं, सर्वर के ग्लिच हैं यार। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि जो सेलेक्ट हुआ उसको दोबारा से डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। और there is a बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी है, there is a lot of probability, there is much probability than those candidates who gets one और two three marks less from the categorized marks or category marks, hundred percent they have a chance to join the Indian Navy. hundred percent ये बात मैं बोल देता हूं। जो बच्चे एक नंबर, डेढ़ नंबर, दो नंबर से रहे हैं, बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि भैया आपका सिलेक्शन होगा। क्यों? ट्रेनिंग को देखते हुए मुझे नहीं लगता दूसरे इंटेक में ट्रेनिंग नॉर्मली नेवी इतने कम बच्चों का कराएगा। लेकिन सबसे बड़ी बात, सबसे जो इंपॉर्टेंट बात है यहां पर, एक सबसे बड़ी बात जो मैं आपको मुझे दुखी करती है वो ये है कि आपको सारी चीजें पता है कि बिल्कुल टाइम पर चल रही हैं, सब कुछ टाइम पर चल रहा है, सब आना भी है। दो हज़ार तेईस की सेकंड लिस्ट भी आई, दो हज़ार तेईस की सेकंड लिस्ट भी आई, ठीक है ना, जो आपको डर था कि आएगी कि नहीं। दो हज़ार चौबीस फर्स्ट का भी इंटेक आया रिजल्ट। लेकिन सबसे बड़ी बात है अभी भी बच्चों को कंफ्यूजन है कि सर हमारी ज्वाइनिंग होगी कि नहीं, हमारा रिजल्ट आ गया, सर मैं क्वालिफाई हूं, मेरा क्या होगा, मेडिकल होगा कि नहीं, कैसा मेडिकल होगा, क्या करेंगे। अरे यार जैसे मेडिकल हुआ है, जैसे प्रोसीजर चला रहा है, सारी चीजें सेम होंगी। यहां को इतना जल्दी चेंजेस थोड़ी हो जाता है ना, ऑफिशियली कोई चेंजेस दिया गया है। बहुत सारे यूट्यूबर्स भाई, बहुत सारे लोग बच्चों को डेविएट करते जा रहे हैं, डेविएट किए जा रहे हैं भाई, वीडियो पर वीडियो, वीडियो पर वीडियो, क्या कर रहे हो यार, मेरी समझ में नहीं आ रहा। ऑथेंटिक वीडियो बनाओ यार, नहीं बंद करो ये सब चीजें। हर एक नेवी के ऊपर हजार वीडियो, कभी ये कहना कभी वो कहना, साइट क्यों नहीं चल रही। अबे यार साइट नहीं चल रही, फिर दोबारा चल जाएगी। ये ग्लिचेस हो जाते हैं, ऑफिशियल सर्वर के ग्लिचेस हैं यार। मुझे कमेंट बॉक्स में यार ये बताइए इन चीजों से कौन कौन डेविएट हो रहा है और किस किस को फर्क पड़ रहा है। नेवी का एग्जाम किसने दिया था मुझे एक बार सबसे जानना है भाई। सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपके हाथ में एक चीज है उस पर फोकस नहीं है, नेवी का जिसका अता पता भी नहीं है कुछ भी, उसके बारे में फिर चिंता कर रहे हैं। मैंने कल भी आपसे कहा था, पहले जो चीज आपके सामने है या सच में आप इस बार आ, भर पाए, फॉर्म भर पाए नेवी का या फिर इसी का, सॉरी यार आप फॉर्म भी भर पाए नेवी का इस बार, आप बिल्कुल दबाव मत लीजिए, पूरे दम से तैयारी करना शुरू करिए, नहीं कुछ नहीं होगा फिर से आप रह जाएंगे। पूरे दम से नई भर्ती की मैं बात कर रहा हूं, नई भर्ती बिल्कुल टाइम पर होगी भाई, बिल्कुल टाइम पर, वैकेंसी भर भर के होंगी, ये भी मैं बता दूं।
पैंतालीस सौ से तैतालीस सौ दोनों इंटेक का एक साथ वैकेंसी इंक्लूड होगा, इसलिए बिल्कुल परेशान मत होइएगा। सबसे बड़ी बात बस इतना है कि प्लीज़ यार, जो चीज़ आपको पता है कि दस साल से लगातार एक जैसी चली आ रही है तो उसको पचास बार आप ये क्यों पूछते हैं कि भाई नहीं, इसमें चेंज तो नहीं हो जाएगा, इसमें ये तो नहीं हो जाएगा, मेरी ज्वाइनिंग आ गई, मैं पढ़ूं कि नहीं पढ़ूं, मेरी ज्वाइनिंग कब आएगी, मैंने पढ़ाई छोड़ दी है। अरे भाई, पढ़ते रहिए, जिस चीज़ में जब तक आप ज्वाइनिंग ना कर जाएँ, तब तक आप पढ़ते रहिए, जिस पर भी आप फोकस्ड हैं, चाहे वो airforce हो, चाहे वो नेवी हो, चाहे वो कोस्ट गार्ड हो। कोस्ट गार्ड ने इस बार एक नई चीज़ कर दी, उन्होंने एक बार पेपर सेकंड कर दिया, कुछ बच्चे पेपर सेकंड को सीरियसली नहीं लिए, वो फेल हो गए। उसमें एक वो भी कर दिया airforce की तरह SRT situation reaction test coast guard coast guard की भी भर्ती टाइम पर आनी आपको पता है। कोस्ट गार्ड की वैकेंसी भी बिल्कुल टाइम पर आनी है, ये भी आपको पता है, फिर भी हम उसके लिए पढ़ नहीं रहे। आप तब तक बैठे रहते हैं जब तक कि बिल्कुल ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आ जाता, उसके बाद पढ़ना शुरू करते हैं। तो मुझे आप बताइएगा, उस बच्चे से आप कैसे कॉम्पीट कर पाएँगे जो छह महीने से लगातार दिन रात पढ़ रहा है, उसने डेविएट ही नहीं हुआ। प्लीज़ डेविएट होने की ज़रूरत नहीं है। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, airforce फेज सेकंड वालों से भी मैं शाम को बात करने वाला हूं छह बजे लाइव। कोई डाउट्स नहीं है, बिल्कुल डॉक्यूमेंट्स को लेके कोई परेशानी मत हो। एक आध डॉक्यूमेंट आपका नहीं भी होगा तो भी वो आपको भगाएँगे नहीं। ये बच्चों में यार इतना कंफ्यूजन, इतना ज़्यादा डेविएशन, मैं सच बताऊँ बच्चों की गलती नहीं है, ये बहुत सारे ऐसे लोग हैं ये यूट्यूब पर बच्चों को ज़बरदस्ती कंफ्यूजन में और ज़बरदस्ती कंफ्यूज किए जा रहे हैं। जबरदस्ती कोई लॉजिक नहीं है, कुछ भी नहीं है, केवल और केवल जबरदस्ती बच्चों को हर एक चीज के लिए कंफ्यूज किए जा रहे हैं। मैं आपको फाइनली बता दूँ, प्रॉपर टाइम पर नई भर्ती होगी, प्लीज पूरा दम लगा दीजिए। लास्ट एक महीना, एक महीना जा रहा है आपको, समझ लीजिए। नेवी ज्यादा टाइम नहीं देगा एग्जाम के लिए। एसएसआरएमआर की भर्ती टाइम पर होगी, कोस्ट गार्ड की भर्ती बिल्कुल टाइम पर होगी। सेकंड सर जो लिस्ट आई है उन सबकी ज्वाइनिंग प्रॉपर मार्च में अपडेट हो जाएगा, मार्च के फ़र्स्ट वीक में कंफर्म अपडेट हो जाएगा। एक और बड़ी बात बता दूँ, नेवी में जिनके नंबर एक दो कमाए सेकंड लिस्ट में zero first two thousand twenty four, zero second two thousand twenty three, second list में जिनके नंबर कम एक दो फेल हो गए हैं, हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं कि उनको नेवी कंसीडर कर ले। जो पहली ज्वाइनिंग हुई है उसके हिसाब से मैं बता रहा हूं, जितने बच्चे पहली ज्वाइनिंग में हैं, ये भी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट प्रोबेबिलिटी है। लेकिन वो लोग खाली इसके भरोसे बैठ नहीं सकते। इसके भरोसे आप ये नहीं कह सकते कि सर मैं इसके भरोसे बैठा हुआ हूं, इसके भरोसे बैठा हुआ हूं, ये बिल्कुल भी आप नहीं कह सकते। इसीलिए मैंने ये वीडियो भी बनाया अर्जेंसी, अर्जेंटली। मैंने कहा बच्चे मुझे लगता है कंफ्यूज हो रहे हैं बहुत ज्यादा, फोकस्ड रहिएगा प्लीज गाइस, गड़बड़ हो जाएगा, पूरा मामला गड़बड़ हो जाएगा। फोकस्ड रहिएगा, हर चीज टाइम पर आने वाली है, कोई भी ग्लिचेस नहीं है। सर्वर के थोड़े बहुत ग्लिचेस हो जाते हैं जो भी वेबसाइट में, ऑफिशियल वेबसाइट में हो रहे हैं। सो इसको लेके इतना ज्यादा यार परेशान नहीं होना चाहिए, इतना ज्यादा बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है, प्लीज ध्यान रखिएगा। कितनी भी कोई क्वेरी है नेवी से रिलेटेड, कोई भी क्वेरी हो, प्लीज एक बार विश्वास करिए, कमेंट बॉक्स में लिखिए यार, मैं इस बार एक एक का आंसर दूँगा, एक एक का जवाब दूँगा, चाहे मुझे लाइव आना पड़े, हर एक बच्चे को जवाब दूँगा। मुझे अपनी परेशानी बताइए बस कमेंट बॉक्स में यार।
क्या परेशानी आपको, जो कंफ्यूजन है ना नेवी से रिलेटेड जो भी कंफ्यूजन है, आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि सर मुझे ये एक्यूरेट और बिल्कुल ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन आपको बताऊँगा। Thank you so much for your continued love and support.